नहीं, congress तो वैसी लिपटी पड़ी है, इनको क्या लपेटना है। और ये तो बाबा के दरबार पे आए हुए हैं, पूरे विश्व की सबसे प्राचीन नगरी, और वहां बाबा का धाम, तो अपने आप ही सब बन जाएंगे हमारे काम सर।
हाँ।
Lapete Me netaji शो पूरे विश्व का नंबर वन शो। हालांकि हर बार लपेटे में कुछ ना कुछ हम प्रतिक्रिया करते हैं, लेकिन आज क्योंकि बाबा का दरबार है तो अलग प्रकार की पैरोडी विनती कर रहे हैं एक बाबा से, आपकी विनती भी स्वीकार हो।
हाँ हाँ, स्वागत स्वागत।
स्वागत है, स्वागत है भैया।
भोले हो भोले हो तू दानी हो महाज्ञानी, डमरू तू फिर बजा दे, इतने कमल खिला दे, डमरू तू फिर बजा दे, इतने कमल खिला
वाह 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 वाह।
बहुत बढ़िया अनिल भैया, क्या बात है, वाह वाह वाह।
दे, कि जिस पर हो तेरी कृपा वो किसी से क्या डरेगा, को जिस पर हो तेरी कृपा वो किसी से क्या डरेगा।
हाय हाय वाह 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 वाह।
मंदिर ये ज्ञान वापी इस बार ही बनेगा मंदिर। और जब बन जाएगा क्या होगा कि गूंजेंगे बम बम के नारे, अरे गूंजेंगे बम बम के नारे, नाचेंगे सब भक्त तुम्हारे, भगवा फिर लहरा दे, इतने कमल खिला दे, डमरू फिर बजा दे भोले। हो भोले।
वाह।
अगला सुनिए कि पहले भी भोले बाबा तूने दिया सहारा, चलते रहे सफर में कैसे गंगा की जैसे धारा। ये तीसरा दौर है, मोदी जी निपटा देंगे बहुत सारे काम के बाकी हैं कुछ काम अधूरे, अब के हो जाएंगे पूरे, मंजिल नहीं दिखा दे, वो इतने कमल खिला दे, डमरू तू फिर बजा दे।
कमल खिला
अगला सुनिए ये बात,
महादेव।
वाह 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 वाह, तुम पहले कहां थे? हाँ यहीं थे ना, तो यहीं रहना। सुनो अब आगे। यूपी में योगी छाए, दुनिया को मोदी भाए, आंधी ये उन्नति की ना कभी भी रुकने पाए, के कोई विरोधी रोक न पाए, सपने में भी टोक न पाए, कोई विरोधी रोक न पाए, सपने में भी सोच न पाए, सीट 400 ला दे, इतने कमल खिला दे, डमरू तू फिर बजा दे, भोले ओ भोले, ओ
बात है भाई, वाह।
जिंदाबाद।
तू दाता, ओ तू विधाता, ओ तू ज्ञानी, तू है दानी, ओ तू है स्वामी अंतर्यामी, इतने कमल खिला दे, डमरू तू फिर बजा दे। हर हर महादेव, जय श्री राम।
400 लेके ले आ जाएंगे आप तो बाकी ये लोग क्या करेंगे?
देखिए किशोर जी, भारतीय जनता पार्टी आप जैसा जानते हैं कि पूरे देश में पिछली बार भी 400 पार के लिए आप सबको आश्चर्य होता है। आप देखिएगा 2019 में जब चुनाव हुए हमारे सदन में तमाम ऐसे विधेयक पास हुए जिसमें 400 प्लस सांसदों ने समर्थन दिया है हमको। चार सौ
हाँ, तो फिर 400 क्यों चाहिए?
चार सौ भारतीय जनता पार्टी 370 प्लस लेने जा रही है।
तीन सौ, ये तीन सौ सत्तर, तीस, तीस आपने, अच्छा भारतीय जनता पार्टी के 370 और बाकी आपके मिला के 400।
चार।
किशोर जी, सबसे पहले तो इस आपके कार्यक्रम में सारे जितने कवि आए हैं, काशी की धरती पर आप सबका स्वागत करता हूं congress पार्टी की तरफ से। बहुत अच्छा साथी ने रखा। मुझे मंजर भोपाली साहब की वो चार लाइन याद आती है जिस पे आपने कहा कि सितमगरों का फरमान हुआ है, घर तो गिराए जाएंगे, घर में झूठ नहीं बोला तो सर भी गिराए जाएंगे। बनाइए न किसी के लिए ताजमहल, अगर हुनर दिखाया तो दस्ते हुनर भी जाएगा। ये आज देश के हालात हैं। और जो लोग 370 की बात करते हैं, थोड़ा उनसे कह दूं कि 370 के नारा देने वाले लोग कश्मीर में 3 सीटें छोड़ के भाग गए। जो कश्मीर में नहीं लड़ते वो 370 तो छोड़ दीजिए, और 400 क्यों भैया? 372 पे, 372 पे जब बहुमत मिलता है तो इस देश सॉरी, सॉरी, 272 पे जब बहुमत मिलता है तो आज बताइए, क्या संविधान आपको बुरा लगता है क्या?
दो सौ, दो सौ बहत्तर।
सर, सर, मैं, मैं थोड़ी सी अपनी बात कह देता हूँ कि अभी शैलेश, अ, शैलेश जी ने कहा कि हाँ बिल्कुल, आप ही को लपेटना है।
अभी, अभी इन्हीं, इन्हीं को लपेटेंगे ना आप?
इनको हम क्या लपेटेंगे, इनके अपने नेताओं के बयान ऐसे आ रहे हैं, ये उनसे ही बच लें पहले।
बढ़िया।
मायावती जी से शुरू करता हूँ, उनके भतीजे बहुत ज्यादा बोल रहे थे, बाद में मायावती जी ने ठंडा किया उनको कि माया बुआ गुस्से में लाल लाल रे, देखिए, अगर मुझे पता है बनारस कैसे सुनने वाला है, दूसरी पंक्ति में ये बनारस झूम करके दाद दे ताकि मैं आनंद से सुना सकूं।
जी बहुत अच्छे।
सुनना कि माया बुआ गुस्से में लाल लाल रे, और मोदी पूछे कैसन वा हाल चाल रे।
ओहो।
बहुत बढ़िया सुदीप भैया।
अब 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 ग्रेट सुनना कि जैसन भतीजवा ने जूता उठाई, उनने बयान दिया जूता उठा लो, कि जैसन भतीजवा ने जूता उठाई, पीछे से बुआ ने कुर्सी हटाई, कुर्सी हटाई। अगली पंक्ति में मिलके दाद देना, समझ जाओ तो। पीछे से बुआ ने कुर्सी हटाई, कुर्सी हटाई, कुर्सी हटाई, बुआ बची ईडी से बाल बाल।
भाई वाह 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 वाह।
अरे बुआ बची ईडी से बाल बाल रे, और मोदी पूछे कैसन वा हाल चाल रे। अगला बयान दिया सैम पित्रोदा जी ने। सर मैं प्रणाम करता हूं उनको। कहां से आते हैं ऐसे कालजयी विचार इनके, समझ में नहीं आता। कौन सा एंटीना कौन सा नेटवर्क पकड़ता है उनका समझ में नहीं आता। उन्होंने कहा कि दक्षिण भारत के लोगों की सूरत अफ्रीका से मिलती है, नॉर्थ ईस्ट के लोगों की शक्ल चाइना से मिलती है, पश्चिमी भारत की शक्ल मिडिल ईस्ट के लोग, मिडिल ईस्ट के लोगों से मिलती है। उनका एक समर्थक मेरे पास आके यही बयान कहने लगा मुझसे। मैं कहा यार शक्ल तो तेरी भी दस बारह देश के लोगों से मिलती है, और जिस तरीके से तू बता रहा है तो चार पांच जानवरों से भी मिल रही है। <laughs> सुन, उनका समर्थक था। मैं उनके बयान पे कुछ कहता हूं, सुनिएगा कि कुछ लोग ज्ञान दे रहे ज्यादा ही जोश में, कुछ लोग ज्ञान दे रहे ज्यादा ही जोश में, ये साफ दिख रहा है नहीं है वो होश में। पित्रोदा चचा कल यहाँ पितरों पे आ गए, पित्रोदा चचा कल यहाँ पितरों पे आ गए, ऐसी फिलॉसफी से ही आते ये लॉस में, ऐसी फिलॉसफी से ही आते ये लॉस में। इनकी बातें नॉनसेंस, पूरा खत्म है बैलेंस, इतना लाते कहां से हैं ओवर कॉन्फिडेंस। इनके लस्सी के कुल्हड़ को यार, बताना बनारस वालों कि इनके लस्सी के कुल्हड़ को यार भरवा दो कोई फेविकोल।
वाह वाह।
इनके लस्सी के कुल्हड़ को यार भरवा दो कोई फेविकोल से, खामा खा होते रहते विवाद इन लोगों के बेकार बोल से, फेविकोल से फेविकोल। और तीसरा बयान जो कि अभी नाना पटोले जी ने दिया, महाराष्ट्र के नाना पटोले, उन्होंने कहा अगर हमारी सरकार आ गई तो हम मंदिर जाएंगे और वहां से राम दरबार की स्थापना करेंगे और पूरे मंदिर का शुद्धिकरण करेंगे अयोध्या में। उनके बयान पे कहना चाहता हूं, बाबा विश्वनाथ की नगरी में खड़ा होकर के सुन लीजिएगा कि बोले नाना पटोले ये क्या, बोल नाना पटोले ये क्या, बोल नाना पटोले, कुछ बात कही थी मंदिर धोने की, हम मंदिर धोने की, जो तुमसे कभी न होने की, जो तुमसे कभी न होने की। और अगर धोना ही है, कुछ करना ही है शुद्धिकरण, तो कहां से शुरू करो बताता हूं। जो तुमसे कभी न होने की, मथुरा भी जाना काशी भी आना, मथुरा भी जाना काशी भी आना, करने को शुद्धिकरण के ढेरों काम है, ढेरों काम है, कितनी सफाई है वापस होने की, हाँ वापस होने की, ये तुमसे कभी न होने की, ये तुमसे कभी न होने। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बढ़िया, वाह वाह।
हाँ जी।